आप सभी का स्वागत है मैं हरोज की तरह आज भी अपने घर के पास रहने वाले दो डॉक्स के लिए फीट सर्व कर रही हूँ थोड़ी देर पहले मैंने दो रोटियां सेख ली थी जिनको मैं छोटे छोटे पीसेज में तोड़ कर रख रही हूँ और थोड़ी देर में मैंने थोड़ा थोड़ा सा मिल्क मिक्स कर दूँगी और उसके बाद इसमें एक भी मिक्स करूँगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बैल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजेगा ताकि हम जब भी कभी न्यूव वीडियो अप्लोड करें आपको उसका नुक्टिकेशन मिले और आप हमारे वीडियो को मिस्वा करें जब ही मैं फीड सर्व करती हूं तो सम्रिद्धी हमारे साथ रहती है वह बूरा प्रोसेस देखती है साथ में खेलती है और जब भी हम फीड सर्व करने जाते हैं वह हमारे साथ जाती है उनके साथ थोड़ी देर खेलती भी है और देखती भी है कि उन्होंने ठीक से खाना फिनिश किया है या नहीं हलो फ्रेंड्स ये हमारे बाहर स्ट्रे डॉग्स हैं तो फी मिलें एक मदर है और एक उसकी डॉटर है ये फूट उनके लिए प्रिपेर हो रहा है और हम लोग डेली ऐसे इन दों को भिलाते ही खिलाते हैं अचली आज कॉंक्रीट के जंगलों में लोगों के मकान, कारें और हैसियते तो बहुत बड़ी हो गई है बदिल कहीं न कहीं बहुत छोटा रह गया है तो ये छोटा सा प्रयास है अपनी दरब से बेजबानों को एक टाइम अट्लीस खाना देने का और अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो उसको दिखा करके ऐसा जरूर करिये क्योंकि बच्चे कहीं न कहीं आजकल बहुत प्रोफेशनल होते जा रहे हैं और मेरा मानना है कि इन सब चीजों को कराने से बच्चे के सॉफ्ट हार्ट होता है नेचर के प्रती जुडाव होता है एनिमल्स के प्रती प्रेम बढ़ता है और ये एक ऐसा संसकार है जो कहीं न कहीं उसके मन में माता और पिता के लिए भी इज़त पैदा करता है आजकल तो वह दौराए कि हमें इज़त खवानी बढ़ती है तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है आजा आगे जाके दे दो नहीं ये खा लेगी ये बेटी है उसकी और वो मदर खड़ी हुई है चलिए आपको मदर से भी मिलवाते हैं इसका ट्रीटमेंट भी हम लोग करा रहे हैं आफ्टर डिलेवरी इसकी यूटरिस में काफी इंफेक्शन हो गया था तो वेट आता है हमारा जो हमारे डॉक्स का वेट है वही इसका ट्रीटमेंट गर रहा है अब देखिए इसकी हालत अगर हम लोग खाना ना दें तो ये विचारे कैसे जिन्दा रहेंगे इसका इसकी ट्रीटमेंट भी चल रहा है हमारे बैट से ये देखिए बेटी ने अपना खाना खा लिया मदर के खाने पर दाद गड़ा रही है वह मारी जाओगी वह मम्मा है तो मारी मारी जाओगी चल चल बंदरिया सच पता है इस दो रोटी यो थोड़े से दूद और हाफ अंडे से दिल में इतनी खुशी मिलती है कि कम से कम कुछ तो अच्छा कर रहे हैं हम लोग एटलीस नहीं कर पा रहे हैं कोशिश तो कर रहे हैं तो मेरा आप सबसे भी यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज आप सबको नहीं लेकिन जो आपके घर के पास एक दो बेजुबान जानवर हैं इंको प्लीज खिलाइए क्योंकि इस दुनिया में सच्चा प्रेम अगर कहीं जिन्दा है तो वो इन जानवरों में ही है मा के बात मा तो अलगी चीज होती है सच बताएं फ्रेंड्स तो दिन बर कहीं भी आप जाओ कितना भी ठक जाओ लेकिन घर वापस आने के बाद जब यह वैगिंग टेल देखो ना हम तो दिल में बड़ा सुकून मिलता है कि चलो अट लिस्ट कोई तो दिल से वेलकम कर रहा है बच्चा आते ही जेब में हाट डालता है कि पापा क्या लाए चॉकलेट लाए चिप्स लाए एक यही है जो दो रोटी के बदले अपनी जंदगी तक दे देते हैं हम इनसानों को चलिए इसी अच्छे काम के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं कल फिर मुलाकात होगी आपसों तिल दन गुडबाई टेक केर एंड हां अपने आसपास प्यार बनाये रखें बे जुबानों के लिए प्यार बनाये रखें क्योंकि जीवन में और जीवन के बाद यही ची जी ची बाद और बनाये रखें करते हैं